नमस्ता रगाप दोस्तो टेक्निकल कराम में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने कंप्यूटर के हाट डिस का पार्टिशन स्टाइल चिक कर सकते हैं जब आप Windows 11 का system requirement देखेंगे तो उसमें आपको एक option मिलेगा system firmware उसके आगे लिखा होगा UEFI जो की एक method होता है दूसरा method होता है legacy जो की MBR को support करता है और UEFI GPT को support करता है तो दोस्तों अगर आप अपने computer में Windows 11 install करने का सोच रहे हैं तो उससे पहले आपको ये पता होना कि आपके hardest का partition style MBR है या फिर GPT है MBR और GPT में दोस्तों क्या difference होता है इसके क्या advantage है और किसके क्या disadvantage है इसके details में मैं आने वाले कुछ दिनों में वीडियो बनाऊंगा और अपने channel पे upload करूंगा इसलिए दोस्तों मेरे channel को आप जरूर subscribe कर लेना तो आईए दोस्तों आज क चेक करने के लिए अब आपको यहाँ पे windows explorer को open कर लेना है windows explorer को open करने के बाद यहां left top में देखिए disk PC का option मिलेगा आपको इस पर right mouse क्लिक करना है फिर यहाँ पे दूसरा option मिलेगा manage का आपको manage पे क्लिक करना है और दोस्तों यहाँ पे computer management का page open हो जाएगा यह computer management का page open हो गय इस page पे यहाँ left side में देखिए आपको option मिलेगा storage इसके अंदर आपको एक option मिलेगा disk management आपको यहाँ पे दोस्तों disk management पे क्लिक करना है फिर आपके hard disk का पूरा detail आपको यहाँ पे मिल जाएगा आपके hard disk में जितने भी partition है जिस partition का जितना size है वो सारा detail आपको यहाँ पे मि इस page पे देखिए उपर तीसरा option मिलेगा volumes, आपको volumes पे क्लिक करना है और यहां पे partition style के अंदर देखे लिखा है master boot reward यानि की MBR, अगर यहां पे GPT होता तो यहां पे लिखा होता guided partition table, तो कुछ इस तरह से दोस्तों बहुत ही आसानी से आप अपने हाटीस के partition style को चेक कर सकते ह उमीद है दोस्तों आपको यह वीडियो जरूब पसंद आया होगा, अगर यह वीडियो आपको थोड़ा सा भी पसंद आया हो, आप इसको लाइक करिए, इसको ज़्यादा ज़्यादा शेयर करिए, अगर यह वीडियो आप Facebook पे देख रहे हैं, आप मेरे Facebook पेज को लाइक पर फोलो करिए, अगर YouTube पे देख रहे हैं, और अभी तक आपने मेरे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है, तो प्लीब इसको सबस्क्राइब करिए, और साथ में बेल आइकन को जरूर दबाईए, ताकि मेरे हर नया आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल करें